Hello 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 of you, क्या आपको मेरी ऑडियो क्लियर है? एक बारी मेरी ऑडियो क्लियर है तो एक बारी मेरे को हाई चैट बॉक्स पे लिख के बता दीजिए। तो थोड़ी सी दिक्कत आ रही थी यार। आपको मेरा आ, चालू हो गया है वैसे? Let me check. या I am live. Sir कहीं हमें टाइम देकर दिवाली की तैयारी क्लियर? ओके ओके यार तुम लोगों ने तो उधम मचा रखा है, यानी तुम लोगों ने तो उधम मचाया हुआ है। Good evening, good evening all of you, good evening, good evening. Sorry मैं थोड़ा सा लेट हो गया। हाँ मैं थोड़ा सा अभी नीचे गया हुआ था अपना वो ठीक करने, ठीक है। हाँ हमारी क्लास स्टार्ट हो चुकी है। एक सेकंड एक सेकंड, जिसमें अपनी टेलीग्राम का ग्रुप आपको पिन करने के लिए इंसर्ट कर देता हूँ। It's very difficult for me यार, एकदम सब कुछ मैनेज करना ना नहीं हो पाता कभी कभी। मैंने पिन कर दिया है। I hope सभी लोगों के पास मेरा ये टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आ चुका होगा। Happy Diwali, thank you thank you thank you advance में सभी को happy Diwali, thank you advance में। सर आप पूरी सीआरपीसी कराओगे यहाँ पर? पूरी खुशबू जी, पूरी उम्मीद रहेगी, ठीक है, पूरी उम्मीद रहेगी। बाकी देखते हैं आगे क्या होता है क्या नहीं होता, ठीक है। गुड इवनिंग अनीता जी, कैसे हो आप? Good evening, good evening Deepak ji, कैसे हो आप? सर वेट कर रहे हैं आठ पचास से ही। हाँ जी खुशबू शर्मा जी, वो थोड़ा सा टेक्निकल ग्लिच आ रखा था यहाँ पे, ठीक है, तो I hope वो क्लियर हो चुका है, तो इसी वजह से। और सभी लोगों को गुड इवनिंग। चलो हम इतने ज़्यादा देरी ना करते हुए क्लास को स्टार्ट करते हैं, ठीक है, हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा लेक्चर जो होगा चौथा लेक्चर है हमारा, जिसमें हम Pecuniary Jurisdiction के बारे में जानेंगे, मोड एंड Valuation के बारे में जानेंगे। लेकिन उससे पहले मैंने आपको बोला था लास्ट क्लास के अंदर, यानी कि लास्ट लेक्चर के अंदर मैंने आपको एक चीज बोली थी कि यार हमारे ना टोटल टाइप्स ऑफ जुरिडिक्शन भी होते हैं। तो जब हमारी कभी नई क्लास होगी ना तो उसके अंदर मैं आपको टाइप्स ऑफ जुरिडिक्शन पहले करा दूंगा, पांच दस मिनट लगेंगे मैक्सिमम, समझा दूंगा, क्योंकि आप CPC पढ़ रहे हो यार, आपसे एक्सपेक्ट हर कोई करेगा कि आपको जुरिडिक्शन के बारे में भी एक एक चीज परफेक्ट तरीके से पता हो। ऊपर ऊपर से बता दूंगा, ठीक है। बाकी आपको अगर जुरिडिक्शन के बारे में जानना है और अच्छे से, तो आप मेरी जब ये वीडियो लाइव होके रिकॉर्डेड में चली जाएगी, इसको पॉज करके आप पर्टिकुलर जुरिडिक्शन को जो मैंने मटेरियल प्रोवाइड कराया हुआ है आप वहां पे देख लीजिएगा। युवराज जी ये मैं अभी ये कह नहीं सकता यार, पहले क्लासेस ही टाइम से हो जाए <laughs> वही बढ़िया है।
खुशबू जी हाँ वो थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है, आप मुझे मैसेज कर देना, मैं मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगा। ठीक है, चलो हम क्लास चालू करते हैं, ज़्यादा देरी ना करते हुए। तो आज pecuniary jurisdiction and mode of valuation से पहले हम जानेंगे कि हमारा टाइप्स ऑफ जुरिडिक्शन क्या होता है। ठीक है, types and kinds of jurisdiction हमारा क्या होता है। उसके बाद मैं pecuniary jurisdiction and mode of valuation का एक आपको मेंस का क्वेश्चन भी आ, करवाऊंगा। एक तरीके से मेंस में कैसे क्वेश्चन पुटअप करा जाता है, सिंपल पूछता है what do you understand by pecuniary jurisdiction, तो आपकी प्रेजेंटेशन क्या होगी, उसके साथ साथ एक्चुअल में हमारा कॉन्सेप्ट क्या कहता है वो भी सीख लेंगे। ठीक है, एक तीर से दो निशाने हम करेंगे, समझ गए। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। सबसे पहली बात, टाइप्स ऑफ जुरिडिक्शन मैंने आपको लास्ट क्लास में भी थोड़ा सा एक ओवरव्यू दिया था। एक criminal, civil and criminal jurisdiction होता है। सिविल जुरिडिक्शन हमारा वही होता है जिसमें डील्स करे जाते हैं <coughs> सारे के सारे डिस्प्यूट्स। अब वो डिस्प्यूट्स सिविल के होंगे या क्रिमिनल के होंगे? ऑब्वियसली यार क्रिमिनल नेचर के होंगे। बट यहां पे आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा, जितने भी लोग लाइव बैठे हुए हैं, <coughs> ये सिविल नेचर की यहां पे बात करी गई है, अब इससे आप मुझे कोई सेक्शन रिलेट कर सकते हो? कोई है क्लास में हमारा बच्चा कि सिविल जुरिडिक्शन में बोला गया है कि ऐसे डिस्प्यूट्स जो सिविल नेचर के हो, ऐसे डिस्प्यूट्स जो सिविल नेचर के हो, वही हमारे केवल सिविल जुरिडिक्शन में आएंगे। मेरी आवाज क्लियर है आपको? हाँ ठीक है, क्लियर है। आप लोग एक बार मुझे रिस्पॉन्ड कर दीजिए, मैं आपको ऑडिबल हूं, मेरी वीडियो शो हो रही है? मेरे को लगा एकदम वीडियो गायब हो गई। हाँ एकदम मेरी जो मोबाइल पे देखो, मैंने मोबाइल पे भी अपने लाइव ये चलाया हुआ है ना, एकदम ये गायब हो गया था यार, मुझे लगा एकदम क्या हो गया, ब्लैक ब्लैक सा आने लगा था। यानी ओवरऑल ठीक है, बहुत बढ़िया। बहुत सारे लोग कह रहे हैं section number nine, section number nine, yes answer is correct, answer आपका करेक्ट है। सेक्शन नंबर नाइन से हम सिविल नेचर को पढ़ेंगे आगे आने वाले टाइम में। ये हमारा सब्जेक्ट मैटर का एक बात करता है सेक्शन नंबर नाइन में, वो मैं बहुत अच्छे से कराऊंगा। ठीक है, तो सही बताया। सेक्शन नंबर थ्री जो कह रहा है ना, वो हियार्की होती है, पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, फिर हाई कोर्ट, फिर हमारा सुप्रीम कोर्ट, तो वो हियार्की की बात करी है सेक्शन नंबर थ्री के अंदर। ठीक है जी, चलो। और for instance the commission of tort and breach of contract, ये भी हमारे सिविल जुरिडिक्शन के अंदर आती हैं। अब मैं क्रिमिनल जुरिडिक्शन की बात करूं, जो हमारे क्राइम से रिलेट होते हैं, जो डील्स करते हैं हमारे आईपीसी के अंदर, जहां पे मर्डर हो गया, रॉबरी हो गया, यार इसको तो तुम सिविल जुरिडिक्शन के अंदर कभी कंसीडर कर ही नहीं सकते। ठीक है, तो सिविल अलग है, क्रिमिनल अलग है, क्लियर हो गया। आगे चलते हैं, territorial jurisdiction and local jurisdiction. ये टेरिटोरियल जुरिडिक्शन का मतलब क्या होता है? <clears throat> मैंने आपको एग्जांपल दिया था ना अपनी लास्ट क्लास के अंदर, जिसके अंदर मैंने आपको समझाया था कि जो मुद्दा रेज हुआ है वो हमारा तीस हजारी कोर्ट के पास हुआ है। अब टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन तीस हजारी की कोर्ट में आएगा, लेकिन कौन सी कोर्ट के अंदर आएगा? अब तीस हजारी भी तो बहुत बड़ा है, वहां पे अलग अलग लोकेलिटीज में जो अलग अलग एरिया वाइज जज साहब को डिस्ट्रीब्यूट करा होता है एरिया, तो उसी के एरिया में उनको डिस्ट्रीब्यूट करा जाता है, उसको हम बोलते हैं टेरिटोरियल या फिर लोकल जुरिस्डिक्शन। टेरिटोरियल हमारा तीस हजार ही हो गया, लोकल जुरिस्डिक्शन एक्स नाम के एरिया के कौन सा जज साहब है उसको लोकल जुरिस्डिक्शन हम बोलते हैं। Every court has its own territorial and local limits. Obviously यहां तक जो है तीस हजारी कोर्ट का एरिया कंसीडर करा जाएगा, एंड यहां से अगर बाहर कोई भी मैटर होता है तो वो हमारा करकटडूमा कोर्ट के कोर्ट के अंदर कंसीडर करा जाएगा। तो हर किसी की अपनी लोकल लिमिट्स होती है एंड टेरिटोरियल अपनी जुरिस्डिक्शन होती है, फिक्स बाय द लॉ, ये कानून हमारी फिक्स करता है। Beyond which can not be exercise its jurisdiction. अब यहाँ पे एक आपको पता होगा कि हमारा Delhi है एंड यहाँ पे हमारा गाजियाबाद है, ठीक है, Delhi है एंड गाजियाबाद है। अब Delhi ये जो पर्टिकुलर मैटर गाजियाबाद में हुआ है, अब ये बॉर्डर के इस साइड हुआ है, अब यहाँ पे क्या Delhi की कोर्ट यहाँ पे जुरिस्डिक्शन अपना एक्सटेंड कर सकती है? नहीं कर सकती, यहाँ लिखा नहीं है। Beyond which it can not exercise its jurisdiction, जज साहब के पास कोई अधिकार नहीं है कि वो अपनी जुरिस्डिक्शन को एक्सटेंड कर दे। क्लियर हो गया, इसमें तो कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए। अब यहाँ पे बात करते हैं कि does a district judge has a jurisdiction over the territory within a particular district and not beyond those limits. The high court has jurisdiction over all the territories, मतलब कि कहने का मतलब है जो डिस्ट्रिक्ट जज है ना वो अपना पूरी जुरिस्डिक्शन कवर करता है। जैसे कि मैंने आपको लोकल जुरिस्डिक्शन के अंदर समझाया था कि अगर एक्स नाम के एरिया में कोई अपराध हुआ है तो वहां पे एक डब्ल्यू वाई नाम के जज बैठे हुए हैं, वही इस मैटर को डील करते हैं। अब यहां पे क्वेश्चन आता है, ये डब्ल्यू वाई नाम के जो जज हैं वो सिर्फ एक्स एरिया का ही मैटर सुनेंगे, वो वाई एरिया का मैटर नहीं सुन सकते क्योंकि उनका जुरिस्डिक्शन है ही नहीं, उनके पास टेरिटोरियल या लोकल जुरिस्डिक्शन है ही नहीं। अब यहां पे बात करें डिस्ट्रिक्ट जज, तो ये डिस्ट्रिक्ट जज ये पूरे एरिया को कवर कर सकते हैं? जी हाँ कर सकते हैं। और जो हमारा हाई कोर्ट है ये पूरी स्टेट को कवर कर सकता है? जी हाँ कर सकता है। क्लियर हो गया। Again a court has its no jurisdiction over the immovable property. हाँ, इमूवेबल प्रॉपर्टी के ऊपर कोई भी जहां पे जुरिस्डिक्शन हमारा होता नहीं है क्योंकि ये Valuation के ऊपर कैलकुलेट करा जाता है। आज का जो हमारा टॉपिक भी है ना Mode of Valuation का, उसके अंदर कंसीडर करा जाता है। Every court has its own specific local territorial limits. अगर किसी को कोई डाउट है ना तो आप मुझे, सर हिंदी में नहीं है क्या ये? खुशबू शर्मा जी मैं हिंदी में एक्सप्लेन ही तो कर रहा हूं आपको बहुत आसान शब्दों में, ठीक है। तो every court has its own specific local territorial limit which refers to the geographical boundaries. ये भी इतना ज्यादा पेपर में आता नहीं है, ठीक है, ज्योग्राफिकल वाइज यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करा जाता है। Pecuniary Jurisdiction आज मैं आपको पढ़ाऊंगा, बट एक छोटा सा ओवरव्यू ले लेते हैं। uh, हमारे CPC के अंदर पहली बात तो ये क्वेश्चन में दिमाग में आता है कि यार ये Pecuniary Jurisdiction हमारे पर्टिकुलर CPC में कहीं पे डिफाइन करा हुआ है, ये क्वेश्चन हमारे दिमाग में आता है।
खुशबू जी ये पॉसिबल नहीं है, अगर पॉसिबल हो पाता तो मैं ऑब्वियसली आपको बोलने की जरूरत ही नहीं है। गुड इवनिंग शांति प्रिया जी, कैसे हो? बताओ सेक्शन नंबर कौन से में डिफाइन है Pecuniary Jurisdiction, अगर किसी को पता हो, पहले कभी CPC उसने पढ़ा हो, बताओ बताओ। Where the pecuniary, section number 6 Sejal ने सही बताया, ठीक है, 6 में डिफाइन करा हुआ है। हालांकि Section 15 में भी हमारा Pecuniary Jurisdiction का जिक्र है, 21 में भी है, बहुत है, बहुत सारी जगह। A court has its jurisdiction over, uh, only over those suits, the amount or value of the subject matter where does not exceed the pecuniary limit of the jurisdiction. In Mumbai, small causes courts cannot try a suit if amount more than 10,000. Delhi का कोई मुझे बता सकता है what is the pecuniary limit in Delhi? What is the pecuniary limit in Delhi? बताओ बताओ, what is a, uh, pecuniary limit in Delhi? Punjab का बता दो कोई, पंजाब का बता दो कोई, पंजाब का ही अपना पेक्यूनरी, अ, वो बता सकता है मुझे अगर बताना चाहे तो। देखो मैं पंजाब का बता देता हूँ, Delhi का तो अपना आपको पता है, अ, सिविल जज के पास जो है अपना 3 लाख रुपए तक की पावर होती है केस की सुनवाई करने के लिए, ठीक है जी। एंड, अ, हाई कोर्ट के पास अपनी 3 लाख एक रुपए से लेके 2 करोड़ रुपए तक की पावर होती है सुनवाई करने के लिए, सुप्री-, अ, ठीक है। ये डिस्ट्रिक्ट जज की बात कर रहा हूं मैं, सॉरी डिस्ट्रिक्ट जज की बात होती है, ये हाई कोर्ट नहीं है, डिस्ट्रिक्ट जज है। 3 लाख एक रुपए से लेके 2 करोड़ रुपए। एंड यहाँ पे अब हाई कोर्ट की बात आ जाती है, अब 2 करोड़ एक रुपए से लेके अनलिमिटेड, वो हमारा हाई कोर्ट के अंदर मैटर जाता है। अब यहाँ पे पंजाब की बात करी जाए, पंजाब का बहुत ही अलग है यार, पंजाब का तो बहुत बढ़िया जुरिडिक्शन है। अगर आप सिविल जज हो ना वहां पे, अ, पंजाब के अंदर, तो आप राजा हो। कैसे? सिविल जज के अंदर क्या होता है, आप बहुत ध्यान से अपना नोट डाउन भी कर लेना, ये आपके प्रैक्टिकल लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सिविल जज जब बनता है कोई भी, ठीक है, तो उसके पास पहले 3 सालों के लिए, मतलब जैसे, जैसे कि आज की तारीख में आप 1 जनवरी, अ, 2022 को आप सिविल जज बने, तो आपको, अ, 22 से 23, 23 से 24, 24 से 25, यानी 1 जनवरी 2025 तक आप केवल, अ, सुनवाई कर सकते हो, अ, 2 लाख रुपए तक के मैटर्स की, ठीक है, 2 लाख रुपए तक के मैटर्स की आप सुनवाई कर सकते हो। जैसे ही आप दो, 1 जनवरी 2025 क्रॉस कर लोगे, उसके बाद आपके पास, अ, अनलिमिटेड ज्यूरिसडिक्शन आ जाएगा, आपके पास अनलिमिटेड पावर आ जाएगी। क्लियर हो गया? अनलिमिटेड पावर मतलब जितने रुपए का भी आप मैटर हो ना, आप सुनवाई कर सकते हो। बताओ कितनी बड़ी अथॉरिटी है यार। तो ये अपना, अ, ज्योग्राफिकली यहाँ पे हमने पढ़ा था ना, ये ज्योग्राफिकली बाउंड्री के तौर पे अलग-अलग अपने टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं टेरिटोरियल या लोकल ज्यूरिसडिक्शन की, ऐसे ही पेक्यूनरी के भी होते हैं, ठीक है। जैसे हम स्मॉल कॉजेज कोर्ट्स हमारे मुंबई में होते हैं, उनके बाद 10,000 रुपए तक की पावर होती है सुनाई, अ, सुनवाई करने के लिए। अब सिटीज, अ, सिविल कोर्ट्स होते हैं, can not exercise jurisdiction if amount claim is more than 1 crore. और जो हमारे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स होते हैं हमारी मुंबई के अंदर, जिसको हम सिटी कोर्ट्स बोलते हैं, उनके पास सुनवाई करने की पावर होती है 1 करोड़ रुपए की, ठीक है। क्लियर हो गया?
और जितने भी एक करोड़ से ज्यादा कोई भी अमाउंट का Valuation का कोई केस फाइल होगा वो हमारा सीधा के सीधा हाई कोर्ट के अंदर जाएगा, ठीक है जी। चलो, subject as to the subject matter of the suit, subject matter of the suit मैं आपको पहले ही क्लियर कर चुका हूं। सेक्शन नंबर 9 एक तरीके से ये बात करता है कि हमारा जो पर्टिकुलर सूट है वो सिविल नेचर का है या नहीं है, और कोई बात नहीं करता। इतना दिमाग लगाने की यहाँ पे जरूरत नहीं है। जहां पे ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत होती है मैं आपके साथ ज्यादा टाइम उस पर इन्वेस्ट करता हूं, याद रखना। तो पहले देखो, लॉ ने ना एम्पावर करा हुआ है अलग अलग कोर्ट को कि भाई आप जो है ना अलग अलग सूट को ट्राई करने की अथॉरिटी रखते हो, लेकिन वो आपके जुरिस्डिक्शन में आनी चाहिए, ये मैंडेटरी है, ठीक है। या कोई भी सूट हो या कोई भी लीगल प्रोसीडिंग्स हो। अगर कोई भी मैं कोर्ट्स की बात करूं, यहां पे बात करी जाती है कि मैं एक एग्जांपल देना चाहूंगा आपको ये पर्टिकुलर समझाने के लिए। एक लैंड है, ये हमारा लैंड जो है ना एग्रीकल्चर लैंड है, ठीक है जी। अब एग्रीकल्चर लैंड पे मान लेते हैं ए नाम के व्यक्ति ने कब्जा कर लिया। अब ए नाम के व्यक्ति ने अगर हमारे पर्टिकुलर एग्रीकल्चर लैंड के ऊपर कब्जा कर लिया तो मैं कहां जाऊंगा? मैं सिविल कोर्ट में जाऊंगा, क्योंकि मेरा तो कब्जा कराया ना, मेरी जमीन है, मेरे को तो अपना सिविल रेमेडी चाहिए, मेरे को तो अपनी जमीन वापसी चाहिए, ठीक है। मैं जेल नहीं पहुंचवाना चाहता, मेरे को और कुछ नहीं चाहिए, मुझे अपनी जमीन चाहिए। तो ये सिविल रेमेडी हो गई। अब मैं कहां जाऊंगा? सिविल कोर्ट में जाऊंगा, यस और नो बताइए। मैं कहां जाऊंगा? सिविल कोर्ट में जाऊंगा, यस और नो? जो पुराने बच्चे हैं उनको पता होगा शायद जवाब मैं किस सेंस में बोलना चाह रहा हूं, जो मुझसे ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। बताओ, I am just waiting for your answers all of you. Karuna Gupta ने बिल्कुल अपना एक जवाब दिया है, अब मुझे नहीं पता उनका जवाब सही है या गलत है, बाकी सभी लोग भी जवाब दो। अरे मतलब मेरा, अरे राम, आप लोग यस और नो में बोलने लग गए। मेरा मतलब है कि मैं सिविल कोर्ट में जाऊंगा या कोई और कोर्ट मेरे लिए खड़ा हुआ है मेरा को रिलीफ दिलाने के लिए? मैं सिविल कोर्ट में जाऊंगा या कोई और कोर्ट मेरे लिए खड़ा हुआ है मेरे को रिलीफ दिलाने के लिए? पर सर एग्रीकल्चर लैंड पर CPC अप्लाई होती ना, उस पर तो लैंड रेवेन्यू अप्लाई होता है सहजल जी, बट मेरे को अपनी पर्टिकुलर क्लेम करने के लिए मैं मैं अगर CPC भी एप्लीकेबल करवा दूं सहजल जी तो आप मुझे क्या दोगे बताओ? चलो मैं बताता हूँ। मेरा जो है ना यहाँ पे क्या हुआ है, लैंड पे कब्जा हुआ है, तो यहां मैं जाऊंगा रेवेन्यू कोर्ट पे। सबसे पहली बात यहाँ पे ये आ जाती है। तो यहाँ पे मेरा सिविल कोर्ट तो कोई रोल प्ले करता ही नहीं है, ठीक है, ये रूल है। अगर कोई रेसिडेंशियल लैंड होगी, कमर्शियल लैंड होगी या रेसिडेंशियल लैंड होगी, उसके लिए मैं जाऊंगा सिविल कोर्ट के अंदर अपना रिलीफ क्लेम करने के लिए कि मेरा हथिया लिया भैया उन्होंने, ए नाम के व्यक्ति ने मेरी प्रॉपर्टी मुझे दिलाई जाए। यहीं अगर एग्रीकल्चर लैंड होगा, यहां पर जो है हमारा पर्टिकुलर CPC एप्लीकेबल मतलब सिविल कोर्ट एप्लीकेबल नहीं होगा, यहां पे मेरे को रेवेन्यू कोर्ट के अंदर अपनी पर्टिकुलर क्लेम पाने के लिए एप्लीकेशन फाइल करनी पड़ेगी। बात खत्म। अब यहीं पे बात आती है कि क्या यहां ये बात आ गई ना कि बार्ड, अब यहां से हमारे सिविल कोर्ट बार्ड हो गए, इस रूल से हमारे सिविल कोर्ट क्या हो गए, बार्ड हो गए। कॉमन सेंस समझ में आ गई कि सब्जेक्ट मैटर हमारा को जानना बहुत जरूरी होता है कि जिस कोर्ट में मैं सिविल कोर्ट में अपना सूट डालने जा रहा हूं, एक्चुअली मैं जानता हूं सिविल नेचर का है, मैंने भी सेक्शन 9 में पढ़ा है, लेकिन एक्चुअली जब कोर्ट ने इसकी सुनवाई करी, कोर्ट ने एक नया पॉइंट निकाला और मेरे पर्टिकुलर सूट को बार्ड कर दिया कि यहां पे पर्टिकुलर सिविल कोर्ट हमारा बार्ड है। वो चीज मैंने ध्यान नहीं दी होगी केस फाइल करते दौरान, तो बाद में पता लगी। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? ठीक है। अब दूसरी बात आती है कि अगर मेरा एग्रीकल्चर लैंड में कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं है जो रिलीफ क्लेम करने के लिए मुझे रेवेन्यू कोर्ट दे सकता है, ऐसा कानून में अगर कोई अथॉरिटी नहीं दे रखी, ऐसा कोई क्लेम मेरे को लिखा हुआ नहीं है, तो क्या मेरे लिए सिविल कोर्ट के दरवाजे खुले हैं? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं, मेंस में बहुत काम आता है ये चीज, याद रखना। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर मुझे एग्रीकल्चर लैंड मेरे को अपना हथिया लिया है, एडवर्स पोजीशन करा हुआ है, मैं अपना within the period of limitation as per the section 27 of the limitation act 1963 के तहत मैं अपना रेवेन्यू कोर्ट के अंदर चला गया। अब इस केस के अंदर यहां पे बात आती है कि अगर कोई मैं एक ऐसी रिलीफ चाहता हूं, मान लेते हैं मैं चाहता हूं कि जैसा साहब अभी ना आप स्टे लगा दो मेरी प्रॉपर्टी पे, आप इंजंक्शन लगा दो, जो ए नाम का व्यक्ति है ना उसको प्रॉपर्टी में एंट्री देने से इंजंक्शन मेरे को ग्रांट करवा दो, स्टे लगा दो भैया। बाद में किसकी प्रॉपर्टी है किसकी प्रॉपर्टी नहीं है, ए नाम के व्यक्ति ने मेरी प्रॉपर्टी को एडवर्स पोजीशन करा था या नहीं करा था, वो साइड की बात है। जब साहब आप मेरी प्रॉपर्टी पर भी मुझे इंजंक्शन एक तरीके का इंटरम रिलीफ के तौर पे ग्रांट कर दो, स्टे ऑर्डर मेरे लिए पास कर दो, इंजंक्शन ऑर्डर मेरे फेवर में पास कर दो, क्या मैं ये रेवेन्यू कोर्ट के अंदर ग्रांट करवा सकता हूं? नहीं करवा सकता, सॉरी, ठीक है, ये मैं नहीं करवा सकता, इसके लिए मुझे सिविल कोर्ट के अंदर जाना पड़ता है। तो कहने का मतलब यह है कि आपकी रिलीफ के लिए देखा जाता है कि जो आप रिलीफ क्लेम कर रहे हो उसके लिए सिविल कोर्ट बार्ड तो नहीं है, ऑलरेडी कोई दूसरे आपके अथॉरिटी में, स्टैट्यूटरी में आपको मैकेनिज्म बनाया हुआ है, तो बीच में सिविल कोर्ट बीच में नहीं आता। जब तो यार आपको लैंड रेवेन्यू के मैटर्स हो गए, पॉक्सो के मैटर्स हो गए, जो छोटे छोटे अथॉरिटीज के लिए ट्राइब्यूनल्स बनाए जाते हैं ना, वो इसीलिए बनाए जाते हैं कि जो कोर्ट का बर्डन है ना वो आ, हमारा कोर्ट के ऊपर बर्डन कोई तरह का आए ना। क्लियर हो गया? कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? कोई हाइपोथेटिकल बात नहीं बताई मैंने, बहुत सीधी सी बात बताई है। सब्जेक्ट मैटर का मतलब है कि भाई पहले आप अपने मैटर को चेक कर लो कि आपका मैटर सिविल कोर्ट में चढ़ने लायक है या नहीं है, कोई दूसरी जगह मैकेनिज्म ट्राइब्यूनल है तो पहले वहां जाओ क्लेम करने के लिए। और कुछ नहीं बताया। हाँ बिल्कुल एसआरए के थ्रू, बिल्कुल सही बोला आपने, कोई हाइपोथेटिकल बात नहीं बता रहा, बहुत सिंपल सी बातें बता रहा हूं, और इसमें इतना ज्यादा दिमाग लगाना भी नहीं है। ये आपको एक जनरल नॉलेज के लिए मैं आपको इतना दिमाग टाइम इन्वेस्ट कर रहा हूं इसमें, ठीक है। स्मॉल कॉजेज कोर्ट है, no jurisdiction to try the suit involving inter alia special, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, और कुछ भी नहीं है। क्लियर हो गया?
आगे चले, चलो अब यहाँ पे ना ओरिजिनल और एपेलेट जुरिस्डिक्शन की बात आती है, कुछ भी नहीं है, इतना सारा आपको लग रहा होगा कुछ नहीं है, नॉर्मल सी बात करी जा रही है। देखो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन हमारा क्या होता है, <coughs> conferred upon a court for the first instance, मतलब कि पहली बार जहां पे कोर्ट डलता है तो वो हमारा ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में आता है। बट वहां पे ना एक दिक्कत आती है, बहुत लोग गलती कर जाते हैं, इनफैक्ट जो एडवोकेट्स होते हैं प्रैक्टिसिंग एडवोकेट्स वो भी गलती कर जाते हैं। अब यहां पे ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है हमारा थ्री, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट हमारा सेक्शन कौन सा होता है, थ्री। इसका मतलब क्या होता है, आपके पास अगर बेयर एक्ट होगा, देखो आज मेरे को जल्दी से अपना बेयर एक्ट मिल गया, सेक्शन नंबर थ्री आप ओपन अप करके एक बार रीड करो, कोई भी कोई भी रीड करो। सेक्शन नंबर थ्री हमारा आ, क्या कहता है, मैं भी आपके साथ साथ रीड कर देता हूं। सेक्शन नंबर थ्री हमारा बेयर एक्ट के अंदर क्या लिखा हुआ है, for the purpose of this court the district court is subordinate to the high court. हमारा डीजे जो है किसकी छत्र छाया में चलता है, हाई कोर्ट की, ठीक है जी। और जो हमारा हर एक सिविल कोर्ट है of a grade of inferior to that of the district court, और जो हमारा सिविल कोर्ट्स होते हैं वो किसकी छत्र छाया में चलते हैं, यानी कि जो हमारे civil court senior division, senior civil court junior division, किसकी छत्र छाया में, डिस्ट्रिक्ट जज की, ठीक है जी। And every small causes court is subordinate to the high court and district court. अब जो हमारा एक स्मॉल कॉजेस कोर्ट, जैसे कि मैंने आपको बताया था ना, हमारे मुंबई के अंदर स्मॉल कॉजेस कोर्ट्स होते हैं, ठीक है, कहां दिखा था मैंने, हाँ यहाँ पे दिखा था ना, ठीक है। आ, तो ये किसकी छत्र छाया में होते हैं, ये हमारे हाई कोर्ट की छत्र छाया में भी होते हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के में भी, ठीक है जी। बहुत सारे लोग एमसीक्यूज ये पूछे जाते हैं आपसे कि सिविल कोर्ट का अपना पर्टिकुलर सबऑर्डिनेट किसको कहा जाता है, बहुत लोग टिक करके आते हैं केवल और केवल डिस्ट्रिक्ट जज, रॉन्ग, डिस्ट्रिक्ट जज and per and as per high court also, ठीक है, क्योंकि एज पर सेक्शन नंबर थ्री। अब यहां पे ना एक बात करी जाती है हियार्की की, हियार्की की बात एक सेकंड रुकिए, हाँ सॉरी सेक्शन नंबर फिफ्टीन भी आएगा हमारे यहाँ पे कंसिडरेशन में, सेक्शन नंबर फिफ्टीन भी आएगा। आप एक बार सेक्शन नंबर फिफ्टीन ओपन अप करिए सभी लोग अपने अपने बेयर एक्ट्स के अंदर। सेक्शन नंबर फिफ्टीन क्या कहता है, court in which suit to be instituted. भाई किस कोर्ट में हमारा सूट इंस्टीट्यूट होगा, किस कोर्ट में हमारा सूट इंस्टीट्यूट होगा। पहला, every suit shall be instituted in the court of the lowest grade competent to try it. तो हमारा ओरिजिनल ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन का मतलब ये होता है कि आपको ये चीज ध्यान रखनी पड़ेगी कि लोएस्ट ग्रेड का कॉम्पिटेंट कोर्ट कौन सा है। भाई सीधा बंदा तो आ, सुप्रीम कोर्ट के पास क्यों नहीं जाते लोग भाई, अगर आ, सुप्रीम कोर्ट के पास पूरा इंडिया का अपना जुरिस्डिक्शन है, सुप्रीम कोर्ट अपनी कोई भी सुनवाई कर सकता है कोई भी पर्टिकुलर केस की, सबका अपना केस की सुनवाई रखता है, तो क्या सुप्रीम कोर्ट के पास अपना ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन होता है? हाँ या ना? नहीं होता, नहीं होता।
समझ गए मेरी बात? सुप्रीम कोर्ट केवल केवल आपकी अपील सुनता है, आपकी एप्लीकेशन की सुनवाई करता है, और वो भी अगर आपका कोई भी नेचुरल जस्टिस के खिलाफ हो रहा हो, आपके साथ कुछ हुआ हो या आपका फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा हो, और वो भी फंडामेंटल राइट राइट जो आपका वायलेट तो हो रहा है वो हाई कोर्ट के पास जाना पड़ेगा, लेकिन उसमें भी अगर आपका जो है नेचुरल जस्टिस के खिलाफ जाता है ना, तब आप सुप्रीम कोर्ट का अप्रोच कर सकते हो, वरना नहीं। ठीक है, वैसे तो एक जनरल बात ही है। तो यहाँ पे ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन हमारा होता है कि एज पर सेक्शन नंबर 15 वही कोर्ट होता है जिसके पास लोएस्ट ग्रेड का कॉम्पिटेंट जुरिस्डिक्शन होता है। मैं आपको अगर आप सेक्शन नंबर 15 के अंदर अगर आप लोगों को कंफ्यूजन हो रही है lowest grade competent to try के अंदर, कोई बच्चा है जिसको कंफ्यूजन हो रही है lowest grade competent to try को समझने में, तो मैं इसको एक्सप्लेन कर दूंगा दो मिनट में। कोई भी है अगर तो मुझे येस या नो में मुझे बता सकता है। बट जितने भी बच्चे हमारी क्लास के अंदर पढ़ रहे हैं ना, तो मुझे उनके आंसर्स देख के लग रहा है कि भाई आप अच्छे खासे CPC आपने पढ़ी हुई है, मतलब आपको एक ओवरव्यू पता है, आप बिल्कुल जीरो नहीं हो। आपके आंसर्स देख के मुझे ये लग रहा है कि भाई आपको अच्छा खासा नॉलेज है, तो मुझे भी अच्छा लग रहा है यार। जैसे कि देखो कारोना ने, युवराज ने, सैजल ने, निशा ने, मतलब बहुत सारे लोग। ठीक है, कोई कंफ्यूजन नहीं है, चलो हम आगे चलते हैं, इतने क्लियर है ना। अरे लोएस्ट ग्रेड का मतलब यही होता है ना कि यार मेरा आ, मेरा मैटर जो है ना सिविल जज जूनियर डिवीजन में चढ़ सकता है, तो मैं सीनियर डिवीजन में क्यों जाऊंगा, सीनियर डिवीजन में मैं अपील में जाऊंगा। ठीक है, याद रखना, इसको बोलते हैं। Small causes courts uh, has only uh, only original jurisdiction and no appeal can be filed in that court. Obviously यार, स्मॉल कॉजेस कोर्ट से नीचे कुछ है ही नहीं, तो ऊपर अपील में वो कैसे जा सकता है? अपील तो वो सुन ही नहीं सकता small causes court, common sense में अगर कोई अप्लाई करेगा तो। ठीक है, अब appellate jurisdiction on the other hand is jurisdiction conferred upon the superior court to hear appeal. Subordinate courts की जितनी भी अपील्स आती है ना, वो हमारी अपीलेट कोर्ट यानी ऊंची अदालत में, नीचे अदालत में कभी भी अपील नहीं आती, बेसिक बात है ये तो। ठीक है, then appeal from the decision of the civil senior civil city court. ठीक है, और कोई भी कोर्ट के पास ना अपना ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन भी होता है एंड अपीलेट जुरिस्डिक्शन भी होता है, और कोई कोई बोथ भी होते हैं। ठीक है जी, बस बाकी तो और कुछ इसमें समझने वाला नहीं है आपको, बस एक थ्योरी के तौर पे इसको रीड कर लेना वीडियो को पॉज करने के बाद। ठीक है, एक्सक्लूसिव एंड कॉन्करेंट जुरिस्डिक्शन, ये भी मैंने आपको बताया था कि आप एक ही पर्टिकुलर मैटर के अंदर, ट्राइब्यूनल के अंदर एक ही पर्टिकुलर रिलीफ के साथ में, क्लेम्स के साथ में दूसरा भी अपना कोई एक्स्ट्रा क्लेम कर सकते हैं। इसमें कुछ हमारे को समझने वाली बात नहीं है, आप इसको थ्योरी एक बार रीड कर लेना जब वीडियो पॉज करके। ओके।
जनरल ये भी आपको रीड कर लेना, ठीक है। और बस इसके अंदर और कुछ भी नहीं है, मेजर टॉप फाइव थे जो हमारे को ध्यान रखने होते हैं, बट ये टेन मैंने इसलिए डाल रखे हैं आपके लिए। देखो दस टाइप ऑफ ज्यूरिसडिक्शन है, ताकि आप एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तौर से समझ पाओ। बहुत सारे लोग बस ये बताओ कितने पढ़ते हैं, आपको भी पता होगा, आपको ओरिजिनल एपेलेट ज्यूरिसडिक्शन पता था, ज्यूरिसडिक्शन सब्जेक्ट मैटर वाला पता था, पेक्यूनरी पता था, टेरिटोरियल पता था एंड सिविल एंड क्रिमिनल पता था। क्या आपको ये पहले पता था एक्सक्लूसिव भी होता है, जनरल एंड स्पेशल ज्यूरिसडिक्शन भी होता है, ये एक्सटेंड कर दी जाती है, ठीक है, अथॉरिटी दी जाती है कि इस पर्टिकुलर ज्यूरिसडिक्शन को एक्सटेंड कर दिया जाए, स्पेशल ज्यूरिसडिक्शन दे दिया जाए particular point of specific time के लिए, ठीक है, कि मतलब आज से हमारे पर्टिकुलर कोर्ट के अंदर ना हम नया ट्राइब्यूनल बना नहीं सकते, छोटे छोटे मैटर्स आते हैं तो इनको जो है ना रेंट का मैटर भी सुनने की अथॉरिटी दे दी जाए, इलेक्ट्रिसिटी मैटर की भी अथॉरिटी दे दी जाए, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी ट्राइब्यूनल भी होता है, पता है आप लोगों को, बट भाई जहां पे मुद्दे ही छोटे छोटे आते हैं, कम आते हैं, तो उनके लिए पूरा ट्राइब्यूनल बनाने की जरूरत है? ये कोई क्या जरूरत होगी? कोई भी जरूरत नहीं होगी, ठीक है। इसीलिए जो पर्टिकुलर कोर्ट होता है, जो पर्टिकुलर ट्राइब्यूनल होता है, उसका जो दायरा है वो बढ़ा दिया जाता है। उनको बोल दिया जाता है कि भाई तुम रेंट के भी मैटर सुनो, तुम दूसरे पर्टिकुलर ज्यूरिसडिक्शन के भी मैटर सुन लेना। क्लियर हो रहा है ये चीज आपको? ठीक है, चलो अब हमारा टॉपिक स्टार्ट होता है आज की क्लास का, लेक्चर नंबर फोर। आज की क्लास का आज हमारा टॉपिक स्टार्ट होता है। एग्जाम में आपसे डायरेक्टली यही क्वेश्चन पूछा जाता है, what do you mean by pecuniary jurisdiction. मान लेते हैं चार नंबर का पूछा जा सकता है छोटे में, छह मार्क्स में भी, टेन मार्क्स तक भी एक्सटेंड हो सकता है, उसमें आपको सारा आइडिया कवर। मैंने आपको सेक्शन नंबर फिफ्टीन अभी रीड करवाया था ना, आई थिंक सो आपको सेक्शन फिफ्टीन अभी फ्लो फ्लो में भी याद हो गया होगा। कितने बच्चों को याद हो गया सेक्शन फिफ्टीन? मतलब कोई भी खड़े करके आपको एकदम पूछेगा कि what do you mean by section fifteen, एकदम झटके से बता सकते हो? चलो सेक्शन फिफ्टीन हमारा क्या कहता है, Pecuniary Jurisdiction से आप क्या समझते हो? आपसे कोई एग्जामिनर पूछ रहा है तो आप उसे क्या बताओगे कि एग्जामिनर सुनो, हमारा जो सेक्शन नंबर फिफ्टीन है CPC का, वो हर एक सूट को अथॉरिटी देता है, हर एक सूट, हर एक सूट को अथॉरिटी देता है। शैल वर्ड यूज करा है यहाँ पे, हर एक बेयर एक्ट में भी आपके शैल वर्ड यूज करा हुआ है। Shall be instituted in the lowest, in the court of lowest grade competent to try. मतलब कहने का मतलब यह है कि सेक्शन फिफ्टीन ये बात कहता है कि हर एक सूट का अपना अधिकार है आ, कि मैं इंस्टीट्यूट होऊंगा उस कोर्ट में जो लोएस्ट ग्रेड का है, लेकिन साथ में कॉम्पिटेंट भी है, लेकिन साथ में कॉम्पिटेंट भी है। समझ गए मेरी बात? हाँ जी Khushboo ji, I am there in the plus also. It refers to the pecuniary jurisdiction of a court.
और ये एक हमारे को जो कॉम्पिटेंट टू ट्राई करना या कॉम्पिटेंट टू ट्राई नहीं करना, ये हमारे को कौन बताता है? ये हमारे को पेक्यूनरी बताता है। पेक्यूनरी का मतलब अभी आपको बताया ना, यहाँ पे कहां बताया, हाँ पेक्यूनरी का मतलब बताया ना, पैसे से। भैया कानून ने इस पर्टिकुलर कोर्ट की जो आ, सुनवाई करने का जुरिडिक्शन है, दायरा है पैसे का, वो कितना सेट करा हुआ है, ठीक है, वो कितना सेट करा हुआ है, तो ये हमारे को Pecuniary Jurisdiction से पता लगती है। अब यहां पे बात करते हैं, hierarchy of courts is provided in section number 3 of CPC as per which a district court is uh, subordinate to the high court and every civil court of the uh, and every civil court inferior to the district court and every small causes court uh, is subordinate to the high court and the district court. क्या यहां तक आपको uh, अब समझने में इजी लग रहा है कि Pecuniary Jurisdiction आपसे अगर एग्जामिनर पूछ रहा है 4 नंबर के अंदर, तो आपको सबसे पहले Section 15 उसको समझाना है कि भाई पहले तो ये समझो ना कि सूट मेरा चढ़ेगा कहां पे। पहले तो ये बताना पड़ेगा ना कि मेरा सूट चढ़ेगा कहां पे। मेरा सूट चढ़ेगा आ, उस कोर्ट में जो लोएस्ट ग्रेड के कॉम्पिटेंट टू ट्राई में है। फिर Section 3 की बात करूं हियार्की के अंदर, अब हियार्की के अंदर अगर मैं एग्जामिनर को बताऊं कि भाई देखो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो है ना वो हाई कोर्ट का सबऑर्डिनेट होता है, और जो हमारे सिविल कोर्ट्स होते हैं वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के सबऑर्डिनेट होते हैं, और जो हमारे स्मॉल कॉजेज कोर्ट्स होते हैं वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और हमारे हाई कोर्ट के सबऑर्डिनेट होते हैं। ठीक है जी। अब इस केस के अंदर मैं बात करूं Section number 6 मेजर सेक्शन, जो मोटी मोटी बात अब अपने तुम्हारे को हथौड़ा मारना है पर्टिकुलर आंसर के ऊपर एग्जामिनर को इंप्रेस करने के लिए। एग्जामिनर ऐसे इंप्रेस होते हैं, ऐसे सीधा आपको समझ, उसको एग्जामिनर को पता लग जाए कि बच्चे को अच्छी नॉलेज है, कि पहले उसने सीधे तौर पे मेरे को Section 15 के तहत आ, सूट चढ़ेगा कहां पे उसके बारे में एक ओवरव्यू दे दिया। अब मैं आ, सिविल कोर्ट में चढ़ेगा या हाई कोर्ट में चढ़ेगा या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में चढ़ेगा या स्मॉल कॉजेज कोर्ट में चढ़ेगा, उसका सबऑर्डिनेशन बता दिया कि उसकी अपील एक तरीके से जा सकती है हमारे अपीलेट कोर्ट के अंदर। फिर इसके बाद अब वो Pecuniary Jurisdiction का सेक्शन या प्रोविजन बता रहा है, क्या कहता है कि no court shall have jurisdiction, no court shall have jurisdiction over suits the amount or value of the subject matter of which exceeds the pecuniary limits if any of its uh, ordinary jurisdiction. आपको जो है ना ये ordinary jurisdiction का मतलब मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, पंजाब का Delhi का बताया नहीं है कि पंजाब के अंदर पहले 3 सालों के लिए 2 लाख, 3 साल जैसे आप कंप्लीट कर लोगे एज अ सिविल जज के तौर पे सिविल कोर्ट के अंदर, तो आपकी जो पर्टिकुलर सुनवाई करने की अथॉरिटी है वो अनलिमिटेड हो जाएगी। आ, रोहित, उसको हम स्मॉल कॉजेज कोर्ट्स में ग्राम न्यायालय कर सकते हैं भाई, क्यों नहीं कर सकते, कर सकते हैं। बट बात यह है कि ये रोहित जी आपके द्वारा ना बनाया गया हो, ये कानून के द्वारा बनाया गया हो। ठीक है जी। हाँ एक सेकंड जरा, एक सेकंड।
चलो ठीक है, तो ऑर्डिनरी जुरिडिक्शन में किसी को दिक्कत तो नहीं है। अब एक एग्जांपल समझ लेते हैं, एग्जांपल समझ नहीं लेते, एग्जामिनर को भी बताना है। ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, जो एक पैटर्न है, बहुत लोग बोलते हैं सर मैं मेंस का आंसर कैसे लिखूं, भाई ऐसे लिखना है, टू द पॉइंट, प्रोविजन भी डालना है अपना और टू द पॉइंट भी लिखना है, ठीक है। और जब प्रोविजन में कोई डेफिनेशन है, जो एक दो लाइन है जो आप याद कर सकते हो, वो आपको पूरी लिखनी होती है, ठीक है। मान लेते हैं Section 15 में देखो एक लाइन लिखी है बेचारी सी, अब ये भी तुम पूरी नहीं लिख पा रहे ढंग से तो क्या फायदा। Every suit shall be instituted in the court of the lowest grade competent to try it, बात खत्म, यही तो लिखना है, ठीक है। अब आगे चलते हैं। अब एग्जांपल में क्या लिखा है, in Delhi the court of civil जज has the jurisdiction to try suit in which the amount claim does not exceeds 3 lakh rupees. क्या ये बात सही लिखी है? बिल्कुल सही लिखी है। आपको एग्जांपल भी अ, अंदर भी वही जुरिडिक्शन लिखना है जितना जो आपको पता हो। जैसे मैंने आपको Delhi का बता दिया, पंजाब का बता दिया, मुंबई का बता दिया, तो इन तीनों में से कोई भी पिक करके आप लिख सकते हैं। <laughs> समझ गए मेरी बात? हाँ, the amount claim does not exceed rupees 3 lakh rupees, ठीक है, and the court of, uh, district जज, and the court of district जज has a pecuniary jurisdiction to, to है भैया, टू है ये, ओ खा गए, to try suits in which the amount claim is not, uh, is more than 3 lakh rupees but, uh, does not exceed दो, दो करोड़ रुपए, and for suits in which the amount claim is more than 2 crore rupees the High Court of the Delhi has the original jurisdiction to try the suits. इसको बोलते हैं हम Pecuniary Jurisdiction। कहने का मतलब ये है, इसने एग्जाम्पल में आपने, अ, स्मार्टली ये खेला कि देखो अगर Delhi की बात करें तो सिविल कोर्ट के अंदर 3 लाख रुपए तक का मैटर सुनने की अथॉरिटी है, इसको हम बोलेंगे कि Pecuniary Jurisdiction है Delhi के सिविल कोर्ट का maximum 3 lakh rupees. High court, अ, अगर 3 लाख रुपीस से ज्यादा, एक रुपए, 3 लाख एक रुपए से लेके 2 करोड़ रुपए तक अगर कोई भी मुद्दा आता है तो इसका Pecuniary Jurisdiction होता है, अ, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ऑफ Delhi. इसको हम बोलते हैं Pecuniary Jurisdiction। कितना है डिस्ट्रिक्ट जज ऑफ, अ, डिस्ट्रिक्ट जज ऑफ, अ, Delhi के कोर्ट का मैक्सिमम 2 करोड़ रुपए, मिनिमम 3 लाख एक रुपए। अब हाई कोर्ट की बात करी जाए, मोर देन 2 करोड़ रुपीस का अगर कोई भी मैटर है टिल अनलिमिटेड, देन हमारा Delhi हाई कोर्ट। तो हमने पूरा Pecuniary Jurisdiction एक्सप्लेन कर दिया। ए, किसी को यहां तक कोई डाउट, कोई परेशानी हुई? What do you mean by pecuniary jurisdiction? क्या आप अब इजीली इंडिपेंडेंटली लिख सकते हो? बताओ, आप ये मानते हो कि मैं लिख लूंगा यार? आप ये मत, बस ये मत लिख के आ जाना कि according to section number 6 court shall have the jurisdiction over the suits amount of the value and the subject matter of which exceeds of the pecuniary limits of its original, uh, jurisdiction. खत्म जी, बाय बाय टाटा।
एग्जामिनर बाकी चीज आप खुद ढूंढ लो, ऐसा मत करके आ जाना यार, बेचारे एग्जामर एग्जामिनर की हमारे को रिस्पेक्ट रखनी है ना, तो हमारे को Section 15 भी एक आधा बताना पड़ेगा, एक लाइन इसमें लिखनी पड़ेगी। बेचारे सेक्शन नंबर 3 वरना रोने बैठ जाएगा, मेरे को तो तुमने याद ही नहीं करा। फिर सेक्शन 3 भी हमें लिखना पड़ेगा, और Section 6 तो बहुत बुरी तरह फिर आपको डांटेगा कि आपने अगर उसको ही नहीं लिखा, उसी के बारे में पूछा और आपने उसी को ही नहीं लिखा। फिर एट द एंड एग्जाम्पल कहेगा कि थोड़ी मेरी भी कदर कर लो, कंक्लूजन मान ना लिख के एग्जाम्पल लिख दो, काम खत्म, 4 नंबर पूरे। 4 नंबर पूरे तो नहीं देगा एग्जामिनर आपको, वो चिढ़ेगा, 3 नंबर 3.5 नंबर आपको मिल जाएंगे, दे भी सकता है भाई कोई देना चाहे तो। और इसके अलावा कुछ बचना ही नहीं है, इसके अंदर और कुछ बचना ही नहीं है। केस लॉ भी मत लिखो भाई, Pecuniary Jurisdiction में क्या केस लॉ लिखोगे? कोई आपसे सुप्रीम कोर्ट मतलब क्या केस लॉ लिखोगे आप, कॉमन सेंस से बताओ। अभी बहुत लोगों के मन में आ रहा होगा कि सर कोई केस, सर कोई केस, अब इसके अंदर क्या सुप्रीम कोर्ट आ, ये अपना लैंडमार्क जजमेंट में कोई ये थोड़ी ना बोलेगा कि हाँ जो एज पर सेक्शन नंबर 6 CPC के अंदर जो Pecuniary Jurisdiction की डेफिनेशन लिखी है वो बिल्कुल सही लिखी है। मतलब आप समझ पा रहे हो? अब कोई आपको आपको एक्सप्लेन करने को आती, कोई इसके अलग अलग कोई एग्जांपल्स देके आ जाता, जब हम सुप्रीम कोर्ट का केस को रेफर करते, कोई भी आगे करेंगे, वैसे आगे करेंगे, ठीक है। सबको समझ में आ रहा है? मेरी आवाज आ रही है आप लोगों तक? हाँ बताते रहो यार, बताते रहो। और जब अभी तक किसी ने भी मेरी ये लाइव स्ट्रीम लाइक नहीं करी यार, बहुत सारे लोगों ने लाइक नहीं करी, तो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, आप मेरी लाइव स्ट्रीम एक बार लाइक कर दीजिए, और जितने भी मेरी रिकॉर्डेड में क्लासेस देख रहे होंगे, देखेंगे मतलब, तो लाइक कर देना। आगे चलूँ मैं, बताओ क्या मैं आगे चलूँ, क्या मैं आगे चलूँ, क्या मैं आगे चलूँ? चलो ठीक है, आगे चलते हैं। अब हमारा दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन क्या था यार वैसे हमारा, हाँ Mode of Valuation के बारे में था ना, Mode of Valuation। अब यहाँ पे ना आपको मेंस के अंदर जुडिशरी में, मेंस के अंदर जुडिशरी में आपसे क्या पूछता है, आपसे पूछता है आ, हाँ आपसे पूछता है कि Mode of Valuation को एक्सप्लेन करो। अब बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि Mode of Valuation का मतलब क्या होता है, Mode of Valuation का मतलब क्या होता है। देखो होता Pecuniary Jurisdiction से ही है, ठीक है, Mode of Valuation। अब इस केस के अंदर ओके सेजल जी को not an issue, good night, good night. अब इसका मतलब क्या होता है, द टर्म सब्जेक्ट मैटर। आपको एक मैं गुड न्यूज दूं सभी लोगों को, मैं जो है ना आपको डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2005 कल से सुबह 11 बजे पढ़ाना चालू कर दूंगा। मतलब मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, ये वाला नहीं, मेरा अनअकैडमी पे मेरी क्लासेस जो चलती है ना, जो मेरी अनअकैडमी पे क्लासेस चलती हैं सुबह 11 बजे डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2005 मेरा पढ़ाना चालू हो जाएगा, याद रखिएगा। मैं अपना smart n legal guidance वाले चैनल पे आपको क्लासेस के लिंक्स अपडेट कर दूंगा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट वो क्लासेस चलेंगी, ठीक है जी।
अच्छा, आपने इंस्टाग्राम पे करा हुआ है खुशबू शर्मा जी? अच्छा यार, मैं पूरा ट्राई करूंगा। इंस्टाग्राम पे तो वो भी पागल हो रखे हैं वही हिसाब किताब। ठीक है, चलो अभी बातें करेंगे बाद में, ठीक है। हाँ, subject matter used in section number 6 refers not to the property involving in the suit but relief claimed, and it is that value which, uh, determines the jurisdiction, which determines the jurisdiction. Section number 6 हमारे को बता रखा है कि कोई भी प्रॉपर्टी अगर हमारे सूट में इन्वॉल्व होती है और जो उसके अंदर रिलीफ क्लेम करी जाती है, it is that value which determines the jurisdiction. हाँ, फ्री क्लास होगी कार्तिकेय में, कार्तिकेय फ्री क्लासेस में, फ्री, फ्री वाली में, स्पेशल क्लास जो हमारी होती है, ठीक है, फ्री, फ्री, ठीक है। चलो, इसके अंदर बात लिखी हुई है, एक बात बताओ कॉमन सेंस से, ये प्रॉपर्टी है, ठीक है, ये प्रॉपर्टी है, ये प्रॉपर्टी मान लेते हैं, हम्म, 2 करोड़ रुपए की है, ठीक है, 2 करोड़ रुपए की है। खुशबू शर्मा जी, मेरा बैच चालू हो रहा है, अ, 27 अक्टूबर से, 27 अक्टूबर से मेरा एक नया बैच चालू हो रहा है प्लस के अंदर, ठीक है, 27 अक्टूबर से, तो वहां पे मैं आपको प्लस में दिखाई दूंगा। अभी क्रिएटिव्स बन रहे हैं, जैसे ही क्रिएटिव्स बनना चालू हो जाएंगे तो वो मैं आपको अपडेट कर दूंगा, ठीक है जी। चलो, हाँ, मैं कहां पर था? अब यहां पे क्या होता है कि ये 2 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी थी, अब यहां का जो ओनर है वो अपनी रिलीफ क्लेम कर रहा है, इंजंक्शन, स्टे ऑर्डर, इंजंक्शन वगैरह। तो क्या यहां पे 2 करोड़ रुपए से कोई मतलब होगा हमारा? बताओ, क्या हमारा 2 करोड़ रुपए से कोई मतलब होगा? क्या हमारा कोई 2 करोड़ रुपए से मतलब होगा या नहीं होगा? नहीं होगा, हमारा 2 करोड़ रुपए से मतलब नहीं होगा, ठीक है जी। गेट ढुका दो मेरा, 2 करोड़ रुपए से हमारा कोई मतलब नहीं होगा, ठीक है। अब ऐसे केस के अंदर आ, जो आ, हाँ, यहाँ पे हमारी बात आती है, हाँ मैं क्या कह रहा था, 2 करोड़ रुपए की Valuation है प्रॉपर्टी की और वहां पे बंदा जो है क्लेम कर रहा है इंजंक्शन। अब हमारे को मेन इंजंक्शन पे ध्यान देना है, ना कि 2 करोड़ रुपए पे। यहाँ पे मतलब लिखा हुआ है ना कि Mode of Valuation का मतलब होता है कि भाई आपकी रिलीफ क्या क्लेम करी गई है, हमें उससे मतलब है कोर्ट को, आप कितना आपकी प्रॉपर्टी का Valuation है हमें उससे मतलब नहीं है, ठीक है जी, याद रखना। आगे बात करते हैं, the mode of valuing suit for the purpose of determining jurisdiction are prescribed in the Suit Valuation Act 1887, which has to be read along with section number 6 of this code.
वो थोड़ा सा थ्योरी वाइज लिखना पड़ता है एग्जामिनर को कुछ करने के लिए। सीधी बात मोटी मोटी अभी हमने दो पैराग्राफ के अंदर दो, अ, पांच छह लाइनों में इतनी सी बात पढ़ी है कि Valuation का मतलब होता है कि भाई अगर हमारे को कोई भी सूट की Valuation करनी है तो सीधा हमें पहले एक चीज क्या देखनी है, रिलीफ क्या क्लेम करा हुआ है। आप अगर रिलीफ जो क्लेम कर रहे हो उसी से आपके Valuation डिसाइड करा जाता है, उसी से आपका Valuation, अ, सब्जेक्ट मैटर का एज पर सेक्शन नंबर 6 कैलकुलेट करा जाता है। हाँ रोहित, अ, वो भी है, अ, यहाँ पे इंजंक्शन ग्रांट कर रहा है, बट यहाँ पे बात करी जा रही है कि अगर कोई बंदा बोले कि मेरी तो पूरी प्रॉपर्टी हथिया ली, मेरे को तो इससे, अ, मैसने प्रॉफिट का भी इंटरेस्ट चाहिए, कंपनसेशन चाहिए और मेरे को पूरी प्रॉपर्टी का, अ, ब्याज भी चाहिए, यहाँ पे पैसे की बात आ गई ना, फिर वहां पे जो कैलकुलेशन लगती है कि इसकी प्रॉपर्टी की Valuation कितनी है। मैसने प्रॉफिट मान लो 2 करोड़ रुपए का मान लेते हैं, एक साल में 50,000 रुपए या 1 लाख रुपए बन रहा है, प्लस इसको कंपनसेशन चाहिए 1 लाख रुपए का, ठीक है, प्लस और, अ, रिलीफ मान लो तो 2 लाख रुपए को रिलीफ, तो 4 लाख रुपए का हो गया यहाँ पे Valuation, Mode of Valuation 4 लाख रुपए की हो गई। अब यहाँ पे हमारे को चेक करना होता है जुरिडिक्शन। क्लियर हो गया? कोई बात नहीं, अब पास हो जाओगे मनवेंद्रा श्रीवास्तव जी, आप अब पास हो जाओगे, टेंशन मत लो। कौन से सब्जेक्ट के अंदर फेल हुए आप दोनों? कौन से सब्जेक्ट में फेल हुए आप दोनों? ठीक है रोहित अरोड़ा जी, चलो आगे चलते हैं। इन सम, वैसे क्लास अभी ओवर होने वाली है, बस टेंशन ना लो। In some suits the subject matter may not be capable of being estimated in terms of money. और कुछ कुछ सूट ऐसे होते हैं भाई, यहां पे एक बात बताओ, यहां पे अभी हम कैपेबल हैं पर्टिकुलर एग्जैक्ट अमाउंट को कैलकुलेट करने के लिए? भाई कंपनसेशन अमाउंट क्या कैलकुलेट करा जा सकता है? नहीं करा जा सकता, नहीं करा जा सकता। वो तो मैंने एक, अ, राउंड ऑफ करके 1 लाख रुपए कंपनसेशन का ले लिया था, बट कैलकुलेट कर सकता हूं मैं? नहीं कर सकता, नो सॉरी। तो इन सम सूट्स सब्जेक्ट मैटर को हम कैपेबल नहीं होते एस्टिमेटली कैलकुलेट, मतलब हम कैलकुलेट करने के लिए। अब इंस्टेंस सूट के लिए for restitution of conjugal rights and suit for declaration etcetera, in such cases the court fees to be paid will be as per the provision of court fees act. अब इनके अंदर जो कोर्ट फीस हमारी पे करी जाती है, जो हमारे को मुद्दे, क्या होता है ना कोर्ट फीस एक्ट के अंदर ना कुछ कुछ, अ, जगह पे लिखा हुआ भी है कि भाई अगर रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट का मैटर है ना तो इसकी कोर्ट फीस है 100 रुपए, और अगर डिक्लेरेशन का सूट फाइल करो इसकी फीस है 100 रुपए। मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है, एक्चुअली कितनी है कितनी नहीं वो स्टेट टू स्टेट वेरी करती है।
ठीक है, समझ में आ रही है मेरी बात? तो यहाँ पे हम कैलकुलेट कर ही नहीं सकते यार, यहाँ पे हम रिलीफ के बेसिस पे क्लेम कोई कर ही नहीं सकते, कोर्ट फीस हम यहाँ पे डिसाइड कर ही नहीं सकते मैटर ऑफ Valuation के लिए। ठीक है, याद रखना। अब plaintiff being the master of the suit, obviously आपको पता है ना ये लाइन क्यों बोली गई है ना, आगे चल के काम आती है। यहाँ पे आप अगर सेक्शन नंबर 17 पढ़ते हो, सेक्शन नंबर 19 पढ़ते हो ना, वहां पे समझ में आता है plaintiff is being the master of the suit क्यों बोला जाता है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। Plaintiff being the master of the suit, it is the valuation in the plaint, it is the valuation in the plaint that determines the jurisdiction of the court. क्या होता है, <clears throat> बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात अब बताने जा रहा हूं, सारी चीज अब दिमाग से निकाल दो, बहुत इंपॉर्टेंट बात याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट बात। एक ही ना प्रॉपर्टी है 2 करोड़ रुपए की, ठीक है। अब ये प्रॉपर्टी ए नाम के व्यक्ति ने हत्या ली, अब बी नाम का व्यक्ति ओनर था, बी नाम का व्यक्ति 2 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी अपना मान लेते हैं दो करोड़, दो करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी है और बी नाम का व्यक्ति सूट फाइल करने गया। आप मुझे बताइए Delhi में, Delhi की बात है, तो ये बी नाम का व्यक्ति कौन सी कोर्ट में जाएगा सूट फाइल करने के लिए, अपनी प्रॉपर्टी को रिकवर करने के लिए? आप मुझे बस इतना सा अपना चैट बॉक्स में जवाब बता दो। आप सब लोग बस मुझे इतना सा अपने चैट बॉक्स में जवाब बता दो। मैं वेट कर रहा हूं भैया, वेट कर रहा हूं, जल्दी जल्दी। वो 5 सेकंड लेट चलता है ना यार लाइव में, मैं जो अभी बोल रहा हूं आपको 5 सेकंड बाद सुनाई दे रही है। सहजल जी कह रही है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाएगा। अच्छा, और कोई बताए सहजल जी को गलत कोई प्रूव करे? या सहजल ही होशियार है केवल क्लास में, और कोई नहीं है क्या? सेशन कोर्ट मतलब कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, ठीक है। हाँ देखो भाई, डीजे के पास जाएगा, ठीक है। बट एक हाइपोथेटिकल, मैं हाइपोथेटिकल नहीं, एक नेचुरल बात बता रहा हूं। क्या हो गया अब Delhi में तो आपको पता है प्रॉपर्टी के रेट बढ़ जाते हैं, अच्छी लोकेशन पे है तो इसकी प्रॉपर्टी के रेट बढ़ के ढाई ढाई करोड़ रुपए हो गए, ढाई करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी हो गई। अब ये कहां पे जाएगा? अब ये कहां पे जाएगा? अब ये कहां पे जाएगा? इसकी प्रॉपर्टी के रेट बढ़ के ढाई करोड़ रुपए हो गए। अब ये कहां पे जाएगा? अब ये जाएगा हमारा हाई कोर्ट के अंदर।
अब एक ग्राउंड लेवल पे बात करते हैं, ये बी नाम का व्यक्ति क्या अपना दिमाग लगाएगा, यार मैं हाई कोर्ट में जाऊंगा अपना केस दर्ज कराने के लिए, एक तो हाई कोर्ट का वकील मुझे हायर करना पड़ेगा जो मोटी फीस चार्ज करेगा, दूसरी बात हाई कोर्ट के अंदर जब मोटी फीस मेरी चार्ज होगी, अब रिलीफ मुझे कितना मिले कितना ना मिले। अब ऐसा करता हूं मैं अपनी ढाई करोड़ की बजाय Valuation लगा देता हूं प्लेंट के अंदर दो करोड़ रुपए की, या एक लाख, एक करोड़ नब्बे लाख की मैं Valuation लगा देता हूं। अब इससे ऐसा करने से मेरा क्या हो गया, केस एक तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में चढ़ेगा, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में वकील मेरा एक जानने वाला, मेरी फीस भी कम लगी, मेरी कोर्ट फीस भी कम लगी, हाई कोर्ट में कोर्ट फीस भी ज्यादा लगेगी, वकील भी बड़ा चाहिए, वकील की फीस भी ज्यादा लगेगी, बहुत ज्यादा लगेगी, ठीक है, ये सब झंझटबाजी मेरे को फेस करने को मिलेगी। अब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर एक तो मेरा वकील जानने वाला, मेरी कोर्ट फीस भी कम लगी और मेरा वकील जानने वाले की वजह से मेरी फीस भी कम लेगा, मेरा सारा काम बढ़िया हो जाएगा। सिर्फ किस वजह से, प्रॉपर्टी को Valuation ढाई करोड़ की जगह दो करोड़ करने से। यहां पे लिखा हुआ है plaintiff being the master of the suit, plaintiff being the master of the suit. अब आप लोग मुझे बताइए क्या ऐसा, क्या ऐसा प्लेंटिफ लोग करते होंगे डेली लाइफ के अंदर? बताओ आप जरा, क्या ऐसा डेली लाइफ में होता होगा? क्या ऐसा डेली लाइफ में होता होगा जीवन में? क्या ऐसा डेली लाइफ में जीवन में होता होगा? भाई बिल्कुल होता होगा, क्यों नहीं होता होगा। बट आपने अगर एक CPC का ऑर्डर नंबर सेवन निकालो, order number seven rule number ग्यारह, ऑर्डर नंबर सेवन रूल नंबर ग्यारह निकालो एक बारी, अगर आप अपनी बेयर एक्ट ओपन करोगे, order number seven rule number ग्यारह, कौन सा पेज नंबर है मेरा? मेरा तो सिक्सटी टू पेज नंबर है भाई, मेरा तो सिक्सटी टू पेज नंबर पे, आप लोग देख लो अपने बेयर एक्ट में कौन सा है। Order number seven rule number ग्यारह, order number seven rule number ग्यारह, इसके अंदर रिजेक्शन ऑफ द प्लेंट के अंदर ना बहुत सारे पॉइंट्स हमारे आते हैं। रिजेक्शन ऑफ द प्लेंट के अंदर क्या लिखा हुआ है इसके अंदर, आ, कौन सा पॉइंट है, कोई मुझे पढ़ के बताए। Order number seven rule number ग्यारह के अंदर कौन सा पॉइंट है? इलेवन का B, order number seven rule number eleven और B, order number seven rule number eleven B. ये एक ग्राउंड होता है कोर्ट के पास, इस ग्राउंड के आधार पे कोर्ट क्या कर सकता है, आपकी प्लेंट को डिसमिस कर सकता है कि क्योंकि आपने मैल प्रैक्टिसिंग करी है, पहले तो मिसरिप्रेजेंटेशन कराए, दिखाया कुछ, एक्चुअली में है कुछ, इस आधार पे <coughs> कोर्ट जो है आ, वो कर सकता है, <coughs> प्लेंटिफ मास्टर है, बट मास्टर तो है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि वो कोर्ट को ही मास्टर बना रहा है, मतलब कोर्ट को ही अपना मास्टरगिरी दिखा रहा है, ऐसा नहीं कर सकता जो पर्टिकुलर हमारा सिविल कोर्ट है, ठीक है, याद रखना। बट याद रखना जो वो अपनी प्लेंट पे अमाउंट दिखता है ना भाई, उसी के ऊपर हमारी Valuation डिटरमाइन करती है जुरिडिक्शन की, याद रखना, समझ में आ गया ना। दो करोड़ लिखता है तो सीधा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाएगा मैटर, ढाई करोड़ लिखेगा तो सीधा हाई कोर्ट में जाएगा मैटर। एक तीर से दो निशाने, मतलब कि एक ही बात से, एक ही एग्जांपल से दो चीजें समझ में आ गई। एक तो मास्टर ऑफ सूट का मतलब समझ में आ गया, मास्टर ऑफ सूट का एक अपोजिट साइड समझ में आ गई, जो लोग इसका नेगेटिव सेंस में इस्तेमाल करते हैं। बिल्कुल करो ना, करवा दे, बिल्कुल करवा सकता है, क्यों नहीं करवा सकता, करवा सकता है। <laughs> पॉइंट क्लियर हो गया सबको? शायद आपको ये चीज नहीं पता होगी लाइफ में कभी, मैंने आपको अभी एक इतना आसान एग्जांपल के रूप में समझा दिया। And not the amount for which ultimately the decree may passed by the court. भाई देखो, मैं डिमांड कर रहा हूं अपनी प्लेंट के अंदर मेरे को पांच करोड़ रुपए चाहिए, पांच करोड़ रुपए, ठीक है। अब जज साहब ने मुझे दस लाख रुपए पहुंचा दिए, पकड़ा दिए हाथ में, ठीक है। तो डिक्री कितने की पास हुई है उससे Valuation डिसाइड नहीं होती, प्लेंट में कितना अमाउंट आपने डाला हुआ है उससे ये सारी पर्टिकुलर चीजें डिफाइन होती हैं, याद रखिएगा। एग्जाम्पल एक बार ही समझ लो, एग्जाम्पल हमारे पर्टिकुलर मैटर के अंदर क्या लिखा हुआ है, if the pecuniary jurisdiction of the court of the lowest grade is two lakhs। देखो इसके अंदर Section 15 ऐड ऑन करा हुआ है। अब आपके दिमाग में हमेशा सेक्शन आ, आ, आता होगा लाइंस पढ़ने के बाद, किसी के दिमाग में ये लाइन पढ़ने के बाद सेक्शन दिमाग में आया? दिल पे हाथ रख के बताना सभी लोग, किसी के ये पर्टिकुलर लाइन पढ़ने के बाद सेक्शन दिमाग में आया? यार ये अभी तो मैंने सेक्शन कहीं ना कहीं पढ़ा था, Section 15 है इसकी लाइन का मतलब। तो whether he can go to the high court after rejecting plaint in district court और रेस जुडिकाटा अप्लाई होगा। रोहित अरोड़ा जी, ये आपका बहुत ही ज्यादा एडवांस लेवल का क्वेश्चन आ गया, मैं इसका जवाब अभी नहीं दे सकता क्योंकि बाकी बच्चों को कंफ्यूजन हो जाएगी। ये कभी एग्जाम्पल के तौर पे आप समझो प्लीज, अभी जहां तक मैंने आपको एग्जाम्पल बताया वहीं तक सीमित रहो। अब आपके तो दिमाग में और भी बहुत सारे क्वेश्चन बन रहे होंगे, उसका जवाब मैं नहीं दे पाऊंगा। क्यों? क्योंकि अगर देने बैठ गया तो आपको जो मैं जवाब दूंगा उसके अंदर आप दस पॉइंट आपके दिमाग में निकालने के बाद जवाब पूछोगे, क्वेश्चंस पूछोगे, तो मेरे लिए इजी नहीं रहेगा आपको CPC पढ़ाना। अभी कंफाइन रखो अपने आप को, ठीक है जी। चलो आगे चलते हैं। Pecuniary, if the pecuniary jurisdiction of the court of the lowest grade is दो लाख रुपए, ठीक है, दो लाख रुपए की Pecuniary Jurisdiction है तो दो लाख रुपए में हमारा पर्टिकुलर केस कहां पे चढ़ेगा? सिविल कोर्ट में चढ़ेगा। पंजाब में है तो पंजाब की सिविल कोर्ट में चढ़ेगा, और वो जज जो तीन साल से, से पहले अंदर अंदर अपनी प्रैक्टिस कर रहा हो। And the plaintiff files the suit for accounts and the plaintiff files a suit for accounts and finally the court fees on taking the account of rupees 3 lakh rupees are due. The court is not deprived of its jurisdiction to pass a decree for that amount. कहने का मतलब यह है कि भैया आपने 2 लाख रुपए प्लेंट में लिखे, Pecuniary Jurisdiction 2 लाख का था और जो अमाउंट निकल के आया वो 3 लाख रुपए का निकल के आया, मतलब <clears throat> कोर्ट फीस आपको पे करनी थी 3 लाख रुपए की। इसके ऊपर ना केस भी हमारा पटना हाई कोर्ट का, वो आपको एक्सप्लेन करूंगा <clears throat> जब समझ में आएगा। With the pecuniary jurisdiction of the court, ठीक है, 2 लाख रुपए, and the plaintiff files a suit for account, finally court fees on the, इसमें कहने का मतलब यह है कि भाई Pecuniary Jurisdiction तो कोर्ट के पास 2 लाख रुपए का है, ठीक है, एंड उसने कोर्ट फीस अपनी 3 लाख रुपए का मैटर लगा के लगा रखी है। तो क्या उस केस के अंदर जज साहब डिक्री पास कर सकते हैं, सुनवाई कर सकते हैं? सीधी बात आपसे ये पूछी गई है, नहीं कर सकते, नहीं सुनवाई कर सकते उसके अंदर, क्योंकि उनके पास अथॉरिटी कितनी है, 2 लाख रुपए तक की अथॉरिटी है, दैट्स इट। समझ में आया आपको एक ओवरव्यू मेंस के अंदर आपको कैसा अपना आंसर लिखना होता है, प्रेजेंट करना होता है कि आपसे पूछा जाएगा Mode of Valuation के बारे में बताइए, तो आपको सीधा अपना मेन पॉइंट सबसे पहले बताना है कि as per section number 6 subject matter को अगर हम डिफाइन करें तो वहां पर जो सूट के अंदर रिलीफ क्लेम करी जाती है उसके अकॉर्डिंग ही हम अपने पर्टिकुलर जुरिस्डिक्शन को डिटरमाइन करते हैं, पहली बात। और हमारा अगर कभी-कभी ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें हम सूट सब्जेक्ट मैटर को एस्टिमेटली मनी की फॉर्म में कैलकुलेट नहीं कर पाते, जैसे कि हमारा right of the restitution of the conjugal rights हो गया, सूट फॉर डिक्लेरेशन हो गया, तो उसके लिए हम कोर्ट फीस एक्ट का इस्तेमाल करके कोर्ट फीस को डिसाइड करते हैं। यह भी चीज मैंने एग्जामिनर को बता दी। अब इस केस के अंदर हमारा जो पर्टिकुलर प्लेंटिफ होता है वो एक मास्टर होता है सूट का, वो जितनी अपनी प्लेंट में Valuation लिखेगा उसी के आधार पे हम क्या डिसाइड करेंगे, अपनी कोर्ट फीस डिसाइड करेंगे और कौन सा जुरिस्डिक्शन है वो डिसाइड करेंगे, ठीक है। <clears throat> ना कि जो कोर्ट के द्वारा डिक्री पास करी जाती है कोई भी अमाउंट के अंदर हम उसका Valuation कैलकुलेट करते हैं, ऐसा नहीं करते। प्लेंटिफ ने being a master of the suit अपनी प्लेंट में जो Valuation लगाई है उसी पे हम अपना कंफाइन रहते हैं। इसी के रिगार्डिंग एक एग्जांपल भी दे दिया। कोर्ट का तो अपना जुरिस्डिक्शन 2 लाख रुपए का था, अब प्लेंट में उसने 3 लाख रुपए की Valuation लगा रखी है, कोर्ट फीस इसको 3 लाख रुपए की पे करनी पड़ेगी, ना कि 2 लाख रुपए की पे करनी पड़ेगी। तो जो ऊपर वाली बात के ऊपर हमने एक एग्जाम्पल भी एग्जामिनर को समझा दिया। क्लियर हो गया? बस ये मैं आपको कल बताऊंगा, मतलब नेक्स्ट क्लास के अंदर। व्हाट इज द पावर, क्या हो गया?
What is the power and duty of the court with respect to the valuation. मतलब इसके अंदर सिंपल सी बात ये बता रखी है, कोर्ट के पास कितनी पावर है, कितनी पावर नहीं है। जैसे अभी भी मैंने आपको एग्जांपल दिया था ना, order number 7 rule number 11 B का, रिजेक्शन ऑफ द प्लेंट का, अंडर वैल्यू, ये उसी को आपको आंसर के फॉर्म में पूछ रहा है। मेंस में क्वेश्चन आपसे यही पूछा जाता है कि कोर्ट के पास कितनी पावर है Valuation को रिगार्डिंग डिसाइड करने के लिए। ढाई करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी है, Valuation लगा दी प्लेंटिफ ने प्लेंट में अपनी 2 करोड़ रुपए की, ये तो गलत करा ना। अब कोर्ट के पास कोई पावर है ऐसे चीज को डिसाइड करने के लिए? हाँ जी बिल्कुल है, एक तो पावर हमने यही पढ़ ली थी। क्लियर हो गया? तो जिस दिन वैल्यू फाइल करा गया है ना सूट, हम वही वैल्यू को हम डिफाइन करते हैं युवराज जी, ठीक है, हम वही वैल्यू को आ, वो करते हैं कैलकुलेट। बट युवराज जी कोई दाव नहीं लगा सकता कि आ, आ, मेरी जो प्रॉपर्टी मैंने आज खरीदी 1 लाख रुपए की, वो अगले दिन 2 लाख रुपए की हो जाएगी। आप युवराज जी प्रैक्टिकली बताओ, क्या ऐसा पॉसिबल है? प्रैक्टिकली बताओ कि कल मेरी 2 लाख रुपए की प्रॉपर्टी हो जाएगी। भाई मैंने तो ऐसा कभी नहीं सुना कि आज मेरी प्रॉपर्टी 1 लाख की है, कल अचानक से 2 लाख रुपए की हो गई। ऐसा पॉसिबल है? बिल्कुल भी नहीं है यार, ऐसा तो हो ही नहीं सकता पॉसिबल। ठीक है, तो आ, ये बहुत हाइपोथेटिकल बात है कि मान लेते हैं कि आ, मेरी आज 1 लाख रुपए की प्रॉपर्टी, उसके अंदर से मान लो हीरे जवाहरात निकले या आ, कुछ ऐसा कुछ अनोखा चमत्कार हो गया, जब मैं मान सकता हूं वो प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ जाए। बट प्रैक्टिकली आप सोचो ऐसा हो ही नहीं सकता। आज जो प्रॉपर्टी की वैल्यू है उसको बढ़ने के लिए कुछ एक प्लांट, एक प्रोजेक्ट, यानी कि एयरपोर्ट बनने वाला है मेरे घर के पास, ठीक है, मेरे घर के पास एक एयरपोर्ट बनने वाला है, अब उसके मेरी प्रॉपर्टी के रेट तब बढ़ेंगे जब एयरपोर्ट बन जाएगा, कंस्ट्रक्शन चालू होगी नहीं होगी, क्या होगा क्या नहीं होगा, उसके लिए टाइम लगेगा अभी मेरी वैल्यू बढ़ने में प्रॉपर्टी को। ठीक है, चलो, this is all about today's class. I hope all of you enjoyed the today's lecture, lecture number 4, which today we have understand the pecuniary jurisdiction and a more basic about the mode of valuation. What do you mean by mode of valuation? And uh, इसके अंदर मैंने आपको अभी और भी पॉइंट्स बताने बाकी है, उसको हम आगे कैरी फॉरवर्ड के तौर पे समझेंगे। ठीक है, चलो मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास के अंदर। नेक्स्ट क्लास कब होगी कब नहीं होगी, आप लोग मुझे एक बारी टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन कर लेना मेरा, मैं वहां पे आपको सारी चीजें बता दूंगा। Good night all of you, good night. हाँ सिमोना जी, वैसे तो वो प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं है अचानक से तेल निकलना, कोई कुछ चमत्कार हो जाए तो भाई चलो, होने को तो कुछ भी हो सकता है। आप सो रहे हो घर के अंदर और आपके घर के बाहर एकदम कोई मर्सिडीज छोड़ के चला गया कि आज ये मर्सिडीज सिमोना जी की हो गई जीवन भर।